दोस्तों, इस बात में तो कोई भी डाउट नहीं है कि हमारे TV serials family drama पर आधारित होते हैं, क्योंकि एक फैमिली ही एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें सभी लोग मिलकर एक दूसरे का हाथ थाम कर साथ साथ चलते हैं। ठीक उसी तरह हमारे टीवी के कई सितारे हैं जो अपनी फैमिली के साथ खूबसूरत रिश्ता शेयर करते हैं और उनके साथ कदम से कदम मिलाकर हमेशा ज़िंदगी भर साथ चलते हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि TV serials में कदम से कदम मिलाकर अपनी फैमिली के साथ चलने वाले सितारे रियल लाइफ में अपनी फैमिली से ना कोसों दूर रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना है आपने। TV industry में कई ऐसे सितारे मौजूद हैं जो कि serials में तो अपनी फैमिली के साथ रहते हैं, लेकिन रियल लाइफ में वो सभी सितारे अपनी फैमिली से काफ़ी दूर रहते हैं। तो आखिरकार कौन कौन से हैं वो सितारे, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। नंबर एक, Rashmi Desai. इस लिस्ट में सबसे पहला नाम अभिनेत्री Rashmi Desai का शामिल है, जिन्होंने Uttaran सीरियल में एक अच्छी बेटी की भूमिका निभाई थी, जो कि अपने परिवार वालों के साथ मिलजुल कर रहती थी। लेकिन आपको इस बारे में शायद ही मालूम होगा कि आपकी फेवरेट अदाकारा Rashmi Desai रियल लाइफ में अपने परिवार से दूर रहती हैं। जी हाँ, क्योंकि Rashmi Desai मूल रूप से असम की रहने वाली हैं, जहाँ पर इनका पूरा परिवार रहता है। साथ ही इनके पति नंदीश संधू से इनका तलाक हो गया है, जिसके चलते अपना करियर बनाने के लिए ये मुंबई में अकेली रहती हैं। नंबर दो, रोहन मेहरा। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर नाम शुमार होता है अभिनेता रोहन मेहरा का, जो कि अभिनेत्री Rashmi Desai की तरह ही अपने परिवार से कोसों दूर रहते हैं। जी हाँ, Rashmi Desai की तरह ही इनका परिवार भी अमृतसर में रहता है, लेकिन अपनी रोजी रोटी संभालने के लिए इन्हें अपने परिवार से दूर रहकर मुंबई में ही रहना पड़ रहा है। हालांकि हमेशा अपनी फैमिली से मिलने जरूर आ जाते हैं। नंबर तीन, सृति झा। इस लिस्ट में एक नाम अभिनेत्री स्मृति झा का भी शामिल होता है, जो कि कुमकुम भाग्य सीरियल में छह सालों से प्रज्ञा बनकर दर्शकों के दिलों पर राज कर रही हैं। लेकिन आपको बताते चलें कि शायद ही आपको ये मालूम होगा कि आपकी ये फेवरेट अदाकारा यानी कि सृति झा मूल रूप से बिहार की रहने वाली हैं, जिन्होंने काफ़ी हार्डवर्क करके मुंबई में अपना करियर बनाया और आज अपने एक्टिंग में सफल और आज एक्टिंग की फील्ड में अपनी सफलता के झंडे गाड़ने के लिए इन्हें अपनी फैमिली से दूर रहना पड़ता है ताकि आर्थिक रूप से अपने परिवार की मदद कर सकें। नंबर चार, सहबा नजीम। तुझसे है राबता सीरियल में इंस्पेक्टर मल्हार राणे का किरदार निभा रही अभिनेता सहबान अजीम का नाम भी इस लिस्ट में चौथे नंबर पर शुमार होता है, जो कि इन्हीं सितारों की तरह अपने परिवार वालों से दूर रहकर मुंबई में सेटल्ड हैं। जहां क्योंकि इनकी फैमिली दिल्ली में रहती है, लेकिन ये एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग रखते हैं के चलते इन्होंने अपनी एक्टिंग की दुनिया में कदम रखने के लिए मुंबई की तरफ अपना कदम बढ़ाया और आज ये मुंबई में सेटल्ड हो गए हैं और अपनी फैमिली का आर्थिक रूप से भी सपोर्ट करते हैं। नंबर पाँच, कांची सिंह। इस लिस्ट के आखिरी कड़ी में एक नाम और प्यार हो गया सीरियल से मशहूर होने वाली अभिनेत्री Kanchi Singh का भी है, जो कि इन्हीं सेलिब्रिटीज की तरह अपने परिवार वालों से दूर रहती हैं। इनफैक्ट एक तो इसके पीछे का कारण ये था कि एक्टिंग के करियर को बरकरार रखना चाहती थी, तो वहीं दूसरी तरफ ये रीज़न ये था कि रोहन मेहरा के साथ लिव इन relationship में रहना चाहती थी। हालांकि आज उन दोनों का ब्रेकअप हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद आज अपने परिवार वालों से दूर रहकर मुंबई में माया नगरी में अपने जीवन व्यापन कर रही हैं। तो दोस्तों, आपका इन सितारों के बारे में क्या कुछ कहना है, आप हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। साथ ही टीवी जगत से जुड़ी ऐसे ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।